Hello students, good morning and welcome to class 4th. Today we solve our exercise 8.3 of fraction chapter. Question first, find the first four equivalent fractions for the following by multiplication. Four equivalents आपको फाइंड आउट करने हैं तो आप क्या करेंगे मल्टीप्लिकेशन मेथड से बोला है तो मल्टीप्लाई करेंगे। तो टू को हम मल्टीप्लाई करेंगे किसी भी नंबर से। ये फ्रैक्शन लिखने के बाद हम इसे मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लिकेशन दिया है तो मल्टीप्लिकेशन। तो किसी भी नंबर से हमने किया, टू से किया तो हमारा आंसर क्या आया? टू टू ज़ा फोर एंड थ्री टू ज़ा सिक्स। तो एक तो हमारा आ गया। फिर से हम अगर इसको फिर से करें, टू अपॉन थ्री को मल्टीप्लाई किया हमने किसी भी नंबर से, मान लो थ्री से किया तो थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री थ्री ज़ा नाइन। ऐसे करके आपको कितनी बार करना है? फोर बार करना है। First four multiples, first four बोला है तो पहले तो वन टाइम हो गया, वन में तो ये खुद ही आ जाएगा, वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो। टू से मल्टीप्लाई किया ये आंसर आया, थ्री से किया ये आंसर आया। अगर फोर से हम करते हैं तो हमारा आंसर क्या आएगा? मैं यहाँ करके दिखा रही हूँ आपको, two upon three multiply by four, दोनों जगह सेम नंबर से करना है तो टू टू ज़ा टू फोर ज़ा एट, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो ये हमारा फोर्थ आंसर आ गया। तो फर्स्ट फोर मल्टीपल्स, तो वन टू थ्री फोर से इनको मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे आंसर्स आ जाएंगे। ठीक है, next question, find two equivalent fractions for each fraction by division. Two equivalent fractions बनाने हैं और डिवाइड मेथड से करना है। तो हम डिवाइड करके देखते हैं, दोनों नंबर किसी एक टेबल में आ जाने चाहिए। जैसे फिफ्टीन और थर्टी थ्री की टेबल में आ जाते हैं तो हम इसको थ्री से डिवाइड करेंगे। थ्री की टेबल बोलो कि फिफ्टीन आ जाए, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। थ्री की टेबल बोलो कि थर्टी आ जाए, थ्री टेन ज़ा थर्टी। एक तो ये हो गया। दूसरा वापस अगर हम करते हैं सेकेंड इक्विवेलेंट निकालने के लिए, इसको डिवाइड करेंगे फाइव से, क्योंकि ये दोनों फाइव के टेबल में आते हैं, जिसके टेबल में दोनों आते हैं ना उसी से करना है। फाइव की टेबल बोलो कि फिफ्टीन आ जाए, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। फाइव की टेबल बोलो कि थर्टी आ जाए, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी। तो थ्री अपॉन सिक्स और फाइव अपॉन टेन, ये हमारे टू इक्विवेलेंट्स हो गए, फर्स्ट और सेकंड। Got it?
तो इसी टाइप से आपको ये तीनों भी कंप्लीट करने हैं। अब बेटा फोर्थ क्लास में हो तो आप ये पहले भी मैं सिखा चुकी हूँ थर्ड क्लास में भी कि इक्विवेलेंट कैसे फाइंड आउट करते हैं, और आज भी मैंने आपको सिखाया तो आप ये अपने आप से कर सकते हो। तो do it in your fair notebook, directly आपको फेयर नोटबुक में ही करना है। Okay, and prepare for your exam. Exam होंगे आपके मार्च में या अप्रैल में, और रिटन एग्ज़ाम है, ऑफलाइन एग्ज़ाम है, स्कूल में बुलाकर ही आपके एग्ज़ाम लिए जाएंगे रिटर्न, ठीक है। तो उसके लिए आपको प्रिपरेशन तो करनी है। So complete your work and start your preparation. Thank you.